नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका मेरे नए व्लॉग में। उम्मीद करती हूँ आप एकदम खुश, एकदम बढ़िया होंगे। अगर आप भी अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा Tension लेते हैं, तनाव में रहते हैं, बहुत ज़्यादा चिंता करते हैं ना अपने काम को लेकर, तो फिर तो ये वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि आज जो कहानी मैं आपके सामने लाई हूँ वो इन सबसे रिलेटेड है। तो शुरू करते हैं। ये कहानी है एक बड़ी कंपनी में काम करने वाले सेल्स मैनेजर की, जिसके परिवार में वाइफ है और दो बच्चे हैं। वो सुबह सुबह अपने काम पर निकल जाते हैं और देर शाम घर लौटते हैं। अब एक बार चोरों की नज़र पड़ गई कि क्यों ना इनके घर पे हाथ साफ किया जाए। तो चोरों का भी एक तरीका होता है, जहाँ चोरी करनी होती है ना, वहाँ वो दो तीन दिन पहले तहकीकात करते रहते हैं कि कौन किस समय आता है, किस समय जाता है। तो बस चोर अपने काम पे लग गए। शाम को जब मैनेजर साहब अपने काम से वापस आए तो चोर छुपकर उन्हें देख रहे थे। अब उन्होंने देखा कि वो मैनेजर अपने घर के अंदर जाने से पहले ना बगीचे में लगे हुए, जो अपने घर का बाहर बगीचा था उसमें लगे हुए आम के पेड़ के पास जाते हैं और अपने बैग से कुछ निकाल कर वहां छुपा देते हैं। अब चोर छुप के देख रहे थे, लेकिन क्योंकि मैनेजर साहब कुछ छुपा रहे थे तो उनकी पीठ थी, तो चोर ये नहीं देख पा रहे थे कि उन्होंने छुपाया क्या। वहां मैनेजर ने कुछ रखा और फिर उसके बाद अपने घर के अंदर चले गए। चोरों की तो आंखें चमक गई कि लो हो गया काम, जरूर कोई कीमती चीज या पैसे छुपाए हैं, इसी पे हाथ साफ करेंगे। अब वो इंतजार करने लगे कि रात हो, वो जो मैनेजर हैं वो खाना वाना खा के सो जाए। रात हुई, जब चोरों को तसल्ली हो गई कि मैनेजर अब सो चुके हैं, अब अंदर जाना चाहिए, तो वो गए उस पेड़ के पास और अच्छे से ढूंढने लग गए कि उन्होंने छुपाया क्या था। पूरा पेड़ छान मारा लेकिन कुछ भी नहीं मिला। बड़े परेशान हो गए, बाउंड्री से कूदे और वापस चले गए। अगले दिन फिर यही, मैनेजर फिर देर शाम आए, उन्होंने पेड़ में अपने बैग से कुछ निकाल के छुपाया और उसके बाद घर के अंदर गए। चोरों ने कहा आज तो जान के रहेंगे कि ये क्या है जो कल हमें नहीं मिला था। उन्होंने भी वही किया, वो बाउंड्री से कूदे, पेड़ पूरा छान लिया, कुछ भी नहीं दिखाई दिया कि क्या छुपाया था। अब वो परेशान होकर फिर आज खाली रात खाली हाथ वहां से वापस चले गए। अब उनके मन में ना चोरी करने से ज्यादा ये बात जानने की इच्छा थी कि आखिर पेड़ में छुपाई हुई चीजें गायब कहाँ हो जाती हैं। तो संडे का दिन था, चोर बड़े शरीफ बंदों की तरह ना सुबह सुबह नहा धो के तैयार होके पहुंच गए उस मैनेजर के घर।
और जाकर कहते हैं, सर माफ कीजिएगा, वैसे तो हम चोर हैं और आपके घर चोरी करना चाहते थे, दो बार आए भी, हमने आपको ना उस पेड़ में कुछ छुपाते हुए देखा था, अपने बैग से निकाल के आपने जब पेड़ में कुछ रखा था ना, तब हमने देखा था, हमें लगा कि बहुत कीमती सामान होगा, इसी पे हाथ साफ करेंगे और जो मिलेगा आपस में बांट लेंगे। हमने दो दिन मेहनत करी, हमें एक भी चीज ढूंढे नहीं मिली। हम आपसे एक बात जानना चाहते हैं कि आखिर इस पेड़ का ना क्या रहस्य है कि वो चीजें कैसे गायब हो जाती हैं। ये सुनकर मैनेजर बड़ी जोर से हंसे और फिर एकदम गंभीर हो गए। अब वो कहते हैं कि सुनो, मैं ना एक सेल्स मैनेजर हूं, दिन में दो तीन कस्टमर की तो गालियां खानी पड़ती हैं, उसके बाद बॉस ने सेल्स का जो टारगेट दिया हुआ है अगर वो कंप्लीट नहीं होता तो बॉस के ताने अलग सुनने पड़ते हैं। सारा दिन दिमाग में Tension रहती है कि अगर टारगेट कंप्लीट नहीं हुआ तो क्या होगा। तो मेरे सर पे जो Tension का बोझ है ना, वो तुम कभी नहीं समझ सकते। इसलिए जब मैं काम से घर वापस आता हूं ना शाम को, तो अपनी जितनी Tension, स्ट्रेस, तनाव, चिंता सब कुछ है ना, ये मेरे दिमाग में जो नेगेटिविटी भरते हैं ना, उस नेगेटिविटी को मैं इन चिंताओं के साथ, इस तनाव के साथ ही ना इस पेड़ में छुपा देता हूं, ताकि ये मेरे साथ मेरे घर के अंदर ना जाए। मैं अपने घर के अंदर जाऊं तो Tension फ्री होकर, क्योंकि वो समय मेरा मेरे परिवार के साथ खुशी से बिताने वाला समय है। ये सुन के चोरों को सारी सच्चाई समझ में आ गई। उस दिन वो चोरी करने में तो कामयाब नहीं हो पाए, लेकिन उन्हें जिंदगी की ना बहुत बड़ी सीख मिल गई। और सच तो यही है कि आप जब काम से आते हैं ना, आपके दिमाग में ढेर सारी Tension होती है, आज ये नहीं हो पाया, बॉस ने ये कह दिया, वो कह दिया, और वो जो सारे दिन का जो स्ट्रेस होता है, जो Tension होती है ना, उसका असर जाता है आपकी फैमिली पर। अगर आपके बच्चे ने आपसे कुछ कह दिया, आप Tension में हैं, आप चिल्ला के उसको डांट के चुप करा देते हैं। कसूर क्या था कि पापा को Tension थी, वाइफ ने कुछ कह दिया, बिना गलती के ही उस पर चिल्लाने लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपके ऊपर स्ट्रेस है, आपके दिमाग में स्ट्रेस है, जिसे आप कैसे निकाल रहे हैं? अपनों पे गुस्सा करके, जबकि उनकी तो कोई गलती नहीं। इसलिए एक चीज देखिए, पुराने जमाने में लोगों के पास इतनी सुख सुविधाएं नहीं थी, लेकिन फिर भी Tension फ्री रहते थे। आज जितनी सुख सुविधाएं बढ़ी हैं ना, उतनी ही Tension, तनाव लोगों के जीवन में बढ़ गया है। छोटी छोटी उम्र में आपने देखा होगा लोग बीपी की दवाई शुरू कर देते हैं, रात रात भर सो नहीं पाते। क्यों? Tension है, नींद नहीं आ रही, दवाइयों पे आ जाते हैं। क्यों ऐसी लाइफ बनानी?
आपको आपके बिजनेस में के लिए, आपके जो ऑफिस का वर्क है उसके लिए जो सैलरी मिलती है वो सिर्फ तब तक ही मिलती है जितने घंटे आप ऑफिस में काम करते हैं। घर पर काम करने की सैलरी आपको नहीं मिलती है। तो फिर जितने घंटे की सैलरी मिल रही है ना, Tension को सिर्फ वहीं तक सीमित रखिए। ऑफिस आवर्स खत्म, Tension खत्म, कल का कल देखेंगे। अपने उस तनाव को, उस नेगेटिविटी को अपने साथ घर मत लाइए, क्योंकि ये टाइम आपका खुशियां बांटने का है, अपने दिमाग को चिंता मुक्त रखने का है, अपने परिवार के साथ बिताने का है। इसलिए घर आए तो सबसे पहले घर की सीमा स्टार्ट होने से पहले ही अपनी सारी चिंताओं को अपने दिमाग से निकाल के ना पेड़ पे टांग दीजिए। उसके बाद अपने घर में एंट्री करिए, ताकि ये टाइम आप खुशी खुशी बिता सकें। क्योंकि चिंता सिर्फ उतनी करिए जो स्वास्थ्य पे भारी ना पड़े। स्वास्थ्य ठीक है तो आप ठीक हैं, और अगर आप ठीक हैं ना तो सारे काम अपने आप हो जाएंगे। इसलिए आप सोच लीजिए कि जब भी मुझे ऑफिस से घर आना है ना, तो चिंताओं को घर के अंदर एंट्री नहीं देनी है। मुझे चिंता मुक्त होकर घर आना है, दिमाग में कोई स्ट्रेस नहीं होना चाहिए। वो टाइम मेरा एंजॉय करने का टाइम है अपनी फैमिली के साथ, अपनों के साथ। काम की चिंता ऑफिस टाइमिंग में देखेंगे, जितने टाइम के लिए सैलरी मिलती है। तो कोशिश करिए ऐसा करने की, फिर देखिए आपकी लाइफ में आपको खुद ही चेंज नजर आने लगेगा। आपका स्ट्रेस कम होगा, आपका दिमाग ना काम में और ज्यादा लगने लगेगा। जब आपको कुछ घंटे ऐसे मिलेंगे ना जिसमें दिमाग में कोई Tension नहीं है, कोई चिंता नहीं है, तो आपका दिमाग कल के लिए और अच्छी तरह तैयार हो जाएगा। इसलिए खुश रहिए, चिंता मुक्त रहिए, ज्यादा Tension मत करिए। उम्मीद करती हूँ आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट भी करिएगा। अगले व्लॉग में फिर आपके साथ मुलाकात होगी एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।